नमस्कार दोस्तों, आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने जा रहे हैं TDS रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट अपडेट निकल कर आ रही है। बजट 2024 के अंदर कई ऐसे बेनिफिट टैक्स पेयर को दिए गए हैं जिससे टैक्स पेयर को आने वाले सालों में टैक्स का फायदा होगा। लेकिन सरकार द्वारा एक ऐसा भी अमेंडमेंट किया गया है TDS से रिलेटेड। अगर आप कोई प्रॉपर्टी परचेज करते हैं उस पर आपको TDS डिडक्ट करना होता है तो कुछ बेनिफिट जो है वो आपको पहले मिलता था, लेकिन ये अमेंडमेंट होने के बाद 1 अक्टूबर 2024 से ये बेनिफिट जो है वो मिलना बंद हो जाएगा। यानी क्या ऐसा बेनिफिट था जो पहले मिलता था बजट से पहले, और बजट के बाद सरकार ने ऐसा क्या चेंज किया TDS रिलेटेड, प्रॉपर्टी रिलेटेड, जिस वजह से आपको फायदा मिलना अब बंद हो जाएगा। एक इंपॉर्टेंट अपडेट है, एक जरूरी अपडेट है जो आपको पता होनी चाहिए। अगर आप कोई प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं, उस पर TDS डिडक्ट कर रहे हैं, तो ये नियम जो है, नया नियम जो लागू कर दिया गया उसको जानना आपके लिए बहुत ही जरूरी है। तो आज का वीडियो बहुत ही खास है, तो एंड तक जरूर देखें, स्किप बिल्कुल ना करें। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर नोटिफिकेशन पे क्लिक कर लीजिए ताकि आपको आने वाले सभी नोटिफिकेशन रिगार्डिंग हमारे वीडियो से रेगुलरली मिलते रहें। आइए स्टार्ट करते हैं अपने आज के वीडियो को बिना किसी देरी के। तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं अपना आज के वीडियो को और बात करते हैं TDS में क्या बदलाव किया गया है बजट 2024 के अंदर। दोस्तों एक सेक्शन है, सेक्शन 194 आई ए। अब ये जो सेक्शन है वो बात करता है अगर आपने कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी किसी को बेची है तो इसमें दो व्यक्ति हो सकते हैं, एक तो जो बेचने वाला है यानी सेलर है और दूसरा जो सामने खरीद रहा है यानी परचेजर है। अब ध्यान रखिएगा जो परचेजर है उस पर एक लाइबिलिटी सरकार द्वारा दी गई है। क्या लाइबिलिटी दी गई है सेक्शन 194 आई ए के तहत कि अगर कोई परचेजर जो है कोई प्रॉपर्टी परचेज कर रहा है, उसका पेमेंट करता है, तो उसे TDS डिडक्ट करना जरूरी है एक परसेंट की रेट के हिसाब से। यानी अगर आपने कोई प्रॉपर्टी परचेज करी है, उसका पैसा अगर आप दे रहे हैं सेलर को, तो उस केस में आप एक परसेंट TDS काट के जमा करेंगे सरकार के खाते में और वही पैसा जो है उसके 26 एस के अंदर रिफ्लेक्ट होगा उसके पैन पर, यानी सेलर के पैन पर, सेलर के 26 एस में वो TDS रिफ्लेक्ट किया जाएगा। इसके लिए उन्हें फॉर्म 26 क्यू बी जो है वो जमा करना पड़ेगा। लेकिन इसके लिए सरकार ने एक Limit रखी गई है 50 लाख रुपए तक की। अगर आपकी एक्चुअल कंसिडरेशन या फिर स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 50 लाख से कम है तो उस केस में आपको कोई भी TDS डिडक्ट नहीं करना है। लेकिन अगर आपने कोई प्लॉट बेचा है या कोई फ्लैट खरीदा है और उसकी वैल्यू 50 लाख से ज्यादा है, तब आपको TDS डिडक्ट करना है। मान के चलिए आपने कोई प्लॉट या कोई फ्लैट जो है वो खरीदा है 80 लाख रुपए में, तो इस केस में आपकी वैल्यू जो है 50 लाख से ज्यादा है तो आपको अस्सी हजार रुपया जो TDS है डिडक्ट करना होगा, जो परचेजर है, जो ट्रांसफरी है, और वो ट्रांसफरर यानी जो सेलर है उसके खाते में जमा करना होगा। अब जब तक यहां पर वन ऑन वन बेसिस पर यानी एक ही बायर और एक ही सेलर है तब तो कोई दिक्कत नहीं थी, तब तो 50 लाख से ऊपर अगर ट्रांजैक्शन गया है तब तो बायर को जो है यहां पर TDS डिडक्ट करना है। लेकिन अगर यहां पर हम एग्जाम्पल चेंज कर दे और यहां पर दो बायर कर देते हैं और एक सेलर है तो उस केस में ये 80 लाख की जो प्रॉपर्टी है ये डिवाइड हो जाएगी दो बायर में, यानी 40 लाख रुपए ए बायर में और 40 लाख रुपए बी बायर में। इस केस में क्योंकि इंडिविजुअली यहां पर देखा जा रहा था 50 लाख से कम है तो TDS की लाइबिलिटी नहीं आ रही थी। कई लोगों का यह कहना था कि इस पर आप TDS भर दीजिए, लेकिन प्रोविजन के हिसाब से अगर आप प्रोविजन को देखें तो उसके हिसाब से TDS की लाइबिलिटी नहीं आ रही है। इसके अलावा अगर कोई दो सेलर है एक बायर है तो उस केस में भी जो है प्रॉपर्टी अगर 80 लाख की है, जॉइंटली प्रॉपर्टी है, आधा आधा शेयर देखे, 50-50% देखे तो उस केस में भी लाइबिलिटी नहीं आती है। तो इश्यू जो है वो यहां पर आ रहा था कि अगर सिंगल बायर और सिंगल सेलर है तब तो कोई दिक्कत नहीं है, तब तो 50 लाख से ज्यादा है तो TDS डिडक्ट करना है। लेकिन जहां पर दो बायर या दो सेलर या एक बायर और दो सेलर या दो सेलर या एक बायर निकल के आ रहा है तो वहां पर दिक्कत आ रही है, वहां पर TDS की लाइबिलिटी नहीं आ रही है क्योंकि वहां पर शेयर हो जाता है 50-50%। अगर दो से ज्यादा बायर है तो उसके हिसाब से शेयर हो जाता है, और उस केस में अगर 50 लाख से कम हो जाती है, इंडिविजुअली यहां पर देखा जाता है, अगर 80 लाख है तो 40-40 लाख हो जाता है तो उस केस में 50 लाख से कम है तो उस केस में TDS लाइबिलिटी नहीं आती है। लेकिन सरकार ने इस बार बजट 2024 के अंदर एक छोटा सा अमेंडमेंट किया है, जिसकी वजह से भले ही अब चाहे दो बायर क्यों ना हो या दो सेलर क्यों ना हो, मल्टीपल सेलर या मल्टीपल बायर क्यों ना हो, अगर अब 50 लाख से कम भी हुआ तो भी इंडिविजुअल शेयर नहीं देखा जाएगा। एक अमेंडमेंट जो है किया गया है सेक्शन 194 आई ए के अंदर, सब सेक्शन 2 के अंदर एक नया प्रोविजो ऐड किया गया है जो 1 अक्टूबर 2024 से लागू होगा। इसके अंदर यह कहा गया कि अगर अब जो है मल्टीपल बायर या मल्टीपल सेलर हुए तो उस केस में एग्रीगेट वैल्यू देखी जाएगी, यानी 40-40 लाख नहीं देखा जाएगा, बल्कि यहां पर टोटल 80 लाख रुपया देखा जाएगा। दो बायर है तो इंडिविजुअल शेयर आपको नहीं देखना है, आपको टोटल देखना है कि टोटल कितने की परचेजिंग हुई है, प्रॉपर्टी कितने की इमूवेबल प्रॉपर्टी ट्रांसफर हुई है, टोटल एग्रीगेट अमाउंट देखना है। बायर ए और बायर बी दोनों का ही इंडिविजुअल शेयर जो वो ऐड किया जाएगा और 80 लाख यानी 50 लाख से ज्यादा है तो उस केस में TDS की लाइबिलिटी यहां पर आ जाएगी। तो पहले जो ये बेनिफिट मिल रहा था इंडिविजुअल शेयर देखने का वो अब नहीं मिलेगा।
अब आपको एग्रीगेट वैल्यू देखनी होगी, चाहे दो बायर हो या तीन बायर हो। पहले ऐसा नहीं था, लेकिन एक अक्टूबर 2024 से अगर कोई दो बायर प्रॉपर्टी खरीद रहा है और उस प्रॉपर्टी की टोटल ओवरऑल वैल्यू 50 लाख से ज्यादा है, 80 लाख मान के चलिए, लेकिन इंडिविजुअली दो जन है तो 40-40 लाख आ रही है, तो पहले इस पर TDS डिडक्ट लोग नहीं कर रहे थे, लेकिन अब आपको इस पर TDS जो है वो डिडक्ट करना पड़ेगा। एक नया अमेंडमेंट, एक नई अपडेट जो है वो Income Tax एक्ट के अंदर अब की गई है। बजट 2024 के अंदर इसको अमेंडमेंट किया गया है, प्रोविजो को ऐड किया गया है। बहुत समय से ये इश्यू चल रहा था जिसके अंदर कुछ लोगों का मानना था कि TDS जमा कर देना चाहिए था, लेकिन प्रोविजन के हिसाब से देखा जाता तो प्रोविजन के हिसाब से TDS की लाइबिलिटी नहीं आ रही थी क्योंकि वहां पर इंडिविजुअल शेयर आ रहा था। लेकिन अब सरकार कह रही है हम इंडिविजुअल शेयर को नहीं देखेंगे, हम ओवरऑल देखेंगे कि प्रॉपर्टी कितने में आपने ट्रांसफर करी है, 50 लाख से ज्यादा है तो उस केस में आपको TDS जो है वो डिडक्ट करना पड़ेगा, चाहे दो बायर हो, चार बायर हो या दो सेलर हो या चार सेलर हो, उससे अब कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। एक इंपॉर्टेंट अपडेट है, एक इंपॉर्टेंट और एक जरूरी अपडेट है, तो ध्यान रखिएगा। अगर अब आप कोई प्रॉपर्टी जॉइंटली खरीद रहे हैं जिसकी वैल्यू 50 लाख से ज्यादा है तो उस केस में आपको 1% TDS डिडक्ट करना होगा।